असलाम अलेकुम, हेलो एवरिवन, कैसे हैं आप? दोस्तो, आज कल टिक टॉक एप्लिकेशन को कुछ ज्यादा ही तंकीत का निशाना बनाया जा रहा है क्यूंके हाल ही में, पिछले कुछ अरसे में, टिक टॉक बनाते बनाते, कई लोगों के जान लेवा एक्सिडेंट्स हुए है जब भी किसी टिक टॉकर के इंतिकाल की हबर आई, तो सोशल मीडिया पर कई लोगों ने इस एप्लिकेशन को बैंड कर देनी की तजवीज दी टिक टॉक मेहज एक एप्लिकेशन है, उसका यूज हमें किस तरह करना है, ये बात मुकमल तोर पर उसे यूज करने वालों पर डिपेंड करती है और इस बात की एक जिन्दा मिसाल, संगीत जैन है, जो के वीलचेयर पर होते हुए इस वक्त टिक टॉक के दुनिया में चाही हुई है इन्हों ने इस कॉंट्रोवर्शल प्रेटफॉर्म का इस्तमाल एक बहुत ही यूसफुल काम के लिए किया, आएए डिटेल्स जानते हैं इस वीडियो में मजीद वीडियो देखने से पहले इन्फो वर्ल 2.0 को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन प्रेस करने के बाद आल पर क्लिक करें ताके हम आगे भी ऐसे ही कन्नेक्ट रह सकें दोस्तों टिक टॉक पर गीट के नाम से मशहूर संगीत जैन ने अपने हिंदी बोलने वाले फॉलोवर्स को अंग्रेजी सिखाने के लिए टिक टॉक का इस्तमाल शुरू किया और इस तरह वो रातो रात मशहूर हो गई हमारी डेली लाइफ रूटीन में बोले जाने वाले इंग्लिश के जुमले और आम सी चीजों के नामों का अंग्रेजी तरजुमा सिखाने के लिए वो रोजाना टिक टॉक पर करीबन 15 से 20 सेकंड की दो वीडियोस पोस्ट करती हैं इंटरनेट पर मौजूद एक इंटर्वियू में संगीत जैन ने अपने बारे में बताया कि वो टिक टॉक पर इंस्पिरेशनल, मोटिवेशनल और अंग्रेजी तालीम की वीडियोस बनाती हैं उन्होंने मजीद बताया कि जब वो छोटी थी तो उनका खाब था कि वो एक टीवी एक्टरेस बने लेकिन जब वो 10 साल की हुई तो एक ट्रैफिक हादसे की वज़ा से उनका वो खाब तूट गया क्योंकि उस हादसे के बाद संगीत जैन मुकमल तोर पर विलचेर पर आ गई लेकिन संगीत जैन ने अपना होसला नहीं हारा उन्होंने स्मार्ट फोन की मदद से अपनी परसनेलिटी को दुनिया के सामने लाने की कोशिशे स्टार्ट कर दी शुरुवात में उन्होंने टिक टॉक पर मजाहिया वीडियोज लगाना शुरू की लेकिन लोगोंने उनसे रिक्वेस्ट की कि वो अपने फॉलोवर्स को अंग्रेजी सिखाएं और फिर जब उन्होंने अपने टिक टॉक अकाउंट पर अंग्रेजी की तालीम देना शुरू की तो उनके फॉलोवर्स दिन दुगने और चार चोगने बढ़ने लगे दोस्तो इसके इलावा संगीर जैन टिक टॉक पर ऐसी वीडियोज भी बनाती है जिन में कोकिंग रेसिपीस के हवाले से टिप्स और ट्रिक्स भी बताई जाती है उन्होंने अपनी वीडियोज के जरीए अपने फॉलोवर्स के दिलों में एक अलग ही इंस्पिरेशन पैदा की है और इस बात को साबित किया है कि जहां एक तरफ लोग टिक टॉक पर अपनी जिन्दगी का कीमती वक्त जाया कर रहे हैं वहीं आप इस एप्लिकेशन को यूज करके अपने फॉलोवर्स को एक बहतरीन कंटेंट दे सकते हैं तो दोस्तों बताईए आपको मेरी आज की ये वीडियो कैसी लगी आई रेली होग कि आपको संगीत जैन के जबर्दस काम को देखकर जरूर मोटिवेशन मिली होगी वीडियो पसंद आईए तो इसे लाइक जरूर कीजेगा अब वक्त हुआ है आपको अलविदा कहने का फिर मिलते हैं एक नियो वीडियो के साथ तब तक आप अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखिएगा और मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा गुडबाई खुदा हाफिज